हेलो स्टूडेंट्स, ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज की क्लास है क्लास नाइन की सब्जेक्ट maths की क्लास है, ठीक है, जिसमें हम पिछले वीडियो में हम अध्याय पाँच पढ़ रहे थे, एक चर का रैखिक समीकरण, जिसमें हम जो है इंट्रोडक्शन हमारा हो गया था, ठीक है। हम शुरू का जो है एक चर का रैखिक समीकरण क्या होता है और जो है इसमें इसके गुणधर्म क्या होते हैं और समानता के नियम क्या होते हैं, चारों नियम को हम क्या किए थे, पढ़ चुके थे। आज हम प्रश्नावली पाँच दशमलव एक पढ़ेंगे। तो पाँच दशमलव का पहला सवाल है, नीचे दिए गए निम्न कथनों का समीकरण बनाइए। ठीक है, ये जो कथन दिए गए हैं उससे क्या बनाना है, हमको समीकरण बनाना है। तो कथन है दो क्रमागत संख्याओं को योग ग्यारह है। इसे क्या बनाना है, हमको समीकरण बनाना है। दो क्रमागत संख्याओं का योग ग्यारह है, तो माना, तो क्रमांक क्या होंगे, माना कि, माना कि दो क्रमागत संख्याएं, पहली क्या होगी, x हो जाएगी, वह दूसरी कितना हो जाएगी, x प्लस वन। हमें क्या करना है, हमको क्रम से चलना है कि माना कि दो क्रम संख्या क्या होगी, x हो जाएंगे और x, x प्लस क्या हो जाएगी, वन हो जाएंगी, और इसका योग कितना है, ग्यारह है। दोनों को जोड़ देंगे, x प्लस कितनी हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी। अब क्या हो जाएगा, आंसर है। ये आगे आर लिखना है तो इसको लिखना है टू एक्स प्लस वन बराबर क्या होता है, ग्यारह। ठीक है, तो आंसर है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है। ठीक है, अगला सवाल है, इस प्रकार प्रश्न क्रमांक दो है, टिकेंद्र व तेजराम की आयु का योग तीस है। ठीक है, टिकेंद्र और तेजराम की आयु का योग तीस है, जबकि टिकेंद्र की आयु तेजराम की आयु की दुगनी है। इसका समीकरण कैसे बनेगा देखते हैं। माना कि तेजराम की आयु x है, ठीक है, इसको x मान लेंगे। माना, माना तेजराम की आयु कितनी है, x है, तब टिकेंद्र की आयु कितनी हो जाएगी, टिकेंद्र की आयु कितनी हो जाएगी, तेजराम की आयु कितना x मान लिए हैं, तब टिकेंद्र की आयु तेजराम की आयु की दुगनी है। तो टिकेंद्र की आयु यदि हम, यदि तेज, टिकेंद्र की आयु तेजराम की आयु की दुगनी है, तो तेजराम की आयु यदि x है तो टिकेंद्र की कितनी हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ लिखिएगा टू एक्स। अब प्रश्न अनुसार क्या बोला है, दोनों के आयु का योग तीस है, तो दोनों को जोड़ देंगे, टू एक्स धन एक्स कितना हो जाएगा, तीस। अब क्या आ गया आपका आंसर। इस प्रकार से कथन से आपको क्या बनाना है, समीकरण बनाना है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस पर अगला क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन अधिक है, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन अधिक है, तब आयत का परिमाप पंद्रह है। तो इसका क्या बनाना है, समीकरण बनाना है। ठीक है, तो लंबाई चौड़ाई से तीन अधिक, मतलब लंबाई अधिक है, तो चौड़ाई को x मान लेंगे तो लंबाई कितनी हो जाएगी, तीन धन एक्स, या चौड़ाई को डब्लू मान लेंगे तो लंबाई कितनी हो जाएगी, तीन प्लस डब्लू हो जाएगी। ठीक है, तो माना चौड़ाई कितनी है, माना आयत की चौड़ाई डब्लू है, तब लंबाई कितनी हो जाएगी? डब्लू धन तीन, क्योंकि आयत की लंबाई चौड़ाई से तीन अधिक है, चौड़ाई तीन है तो लंबाई कितनी हो जाएगी? तीन धन डब्लू। अब आयत का परिमाप कितना हो जाए, परिमाप कितना है? पंद्रह दिया हुआ है, तो आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है? आयत का सूत्र होता है दो गुणित लंबाई धन चौड़ाई। तो दो गुणित क्या हो जाएगा, लंबाई कितनी है? डब्लू धन तीन धन चौड़ाई कितनी है? डब्लू, और बराबर कितना है? पंद्रह दिया हुआ है, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका आंसर है, ठीक है। इस प्रकार से आपको जो है इस प्रश्न क्रमांक एक में जितने भी सवाल हैं, तीन सवाल आपको बता दिए गए हैं, दो सवाल आप स्वयं करके देखिएगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस बार से आपका प्रश्न क्रमांक दो का पहला सवाल है, नीचे दिए गए समीकरणों को हल कीजिए, ठीक है। नीचे दिए गए समीकरणों को क्या करना है अपन को हल करना। इसका पहला सवाल है पाँच एक्स धन दो बराबर सत्रह, ठीक है, इसको हमको हल करना है। तो जब भी इस प्रकार के समीकरणों को हल करने को आएगा तो आपको एक्स का मान ज्ञात करना है। जो भी आपको अचर पद दिया होगा, जो भी आपको चर पद, जो भी आपको चर पद दिया होगा उसे क्या करना है, आपको मान ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ पर पाँच एक्स धन दो बराबर सत्रह दिया हुआ है, मतलब कि चर पद क्या है, एक्स है, तो जो है एक्स का आपको क्या करना है, मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखते हैं पाँच एक्स धन दो बराबर क्या है, सत्रह है। समीकरण का हल ज्ञात करना मतलब हम चर पद एक्स का क्या करना है, हमको उसमें मान ज्ञात करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, समानता का जो दूसरा नियम है, समानता के द्वितीय नियम से, समानता का दूसरा नियम लगाएंगे, मतलब दोनों पक्षों में कैसे करेंगे, दो को क्या करेंगे आप माइनस करेंगे, ठीक है, दो क्या करेंगे माइनस कर देंगे। तो दो एक्स धन दो ऋण दो बराबर सत्रह ऋण क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब दो दो कटेगा तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो पाँच एक धन शून्य बराबर सत्रह में दो क्या गया, पंद्रह आ गया। ये पाँच एक्स बराबर क्या आ गया, पंद्रह आ गया, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, समानता का कौन सा नियम लगाएंगे, चौथा नियम लगाएंगे। समानता का चौथा नियम लगाएंगे, मतलब समानता के चतुर्थ नियम से पाँच एक्स बटे पंद्रह है, दोनों पक्षों में क्या करेंगे हम, पाँच का क्या करेंगे, भाग कर देंगे। तो पाँच एक्स बटे पाँच बराबर पंद्रह बटे पाँच, पाँच से पाँच कटा, एक्स बराबर होता है पंद्रह बटे पाँच, और क्या आ जाएगा, एक्स बराबर क्या आ जाएगा, तीन बढ़ जाएगा तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, पाँच दिया पंद्रह तीन, अब क्या हो जाएगा आंसर है।
इस प्रकार से एक्स का मान निकाल दिए हैं तो क्या होगा, समीकरण क्या हो गया, हल हो गया है। ठीक है, इसको बनाने का एक और विधि है जिसमें आप समानता का नियम न लगा करके आपको डायरेक्ट ही बना सकते हैं, उसको भी देख लेते हैं। दूसरी, द्वितीय विधि बनाने का तरीका बिल्कुल यही है, लेकिन जब आप ये समानता के नियम को जब समझ जाएंगे तब डायरेक्ट आपको क्या कर सकते, सीधे इसको हल कर सकते हैं। देखिएगा पाँच एक्स धन दो बराबर कितना है, सत्रह है। ठीक है, हमको क्या क्या ज्ञात करना है, समीकरण का हल ज्ञात करना, मतलब एक्स का मान ज्ञात करना है। तो इसमें देखिएगा कि ये अचर पद है और ये अचर पद है, ठीक है, दोनों आपस में घट सकते हैं। तो ये दो धनात्मक है, तो जब इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये ऋणात्मक हो जाएगा। ठीक है, दो धनात्मक है, जब दाएं साइड जाएगा तो दो क्या होगा, ऋणात्मक हो जाएगा। तो कर लेंगे पंद्रह सॉरी पाँच एक्स बराबर सत्रह ऋण क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। दो जब इधर जाएगा तो धन है तो क्या हो जाएगा, ऋण हो जाएगा, चिन्ह आपस में पलट जाते हैं तो सत्रह ऋण दो हो जाएगा। तो पाँच एक्स बराबर सत्रह में दोगे तो कितना बचेगा, पंद्रह बचेगा, पंद्रह। और एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये दो जो गुणा में है, अब इधर जाएगा तो किसमें हो जाएगा, भाग हो जाएगा। ठीक है, गुणा में तो किसमें हो जाएगा, भाग हो जाएगा। तो पंद्रह बटे कितना हो जाएगा, पाँच बचेगा। तो एक्स बराबर कितना हो गया, पाँच तिया पंद्रह, यहाँ पर क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है, तो दोनों ही विधि से आप बना सकते हैं। ठीक है, अभी आप नौवीं क्लास में हैं तो आप लोग बेसिक विधि से बनाइए, समानता के नियम लगाइए और समानता के नियम से आप लोग इसको क्या करते हैं, बनाइए। लेकिन जब आप लोग इसको बनाना सीख जाएंगे तो आप लोग इस प्रकार से डायरेक्ट नियम भी आप इसमें क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं। तो इस प्रकार से सवाल नंबर तीन है, चार एक्स धन आठ एक्स, ठीक है, चार एक्स धन आठ एक्स बराबर सत्रह एक्स ऋण का नौ और ऋण का क्या हो जाता है, एक हो जाता है। समीकरण का हल ज्ञात करना मतलब चरपद एक्स है तो एक्स हमको क्या करना है, मान ज्ञात करना है। तो पहले इसको सरल कर लेंगे। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, चार एक्स धन आठ एक्स बराबर सत्रह एक्स ऋण का नौ और ऋण क्या हो गया है, एक हो गया है। इसको पहले हम लोग सरल करेंगे। सरल करने के लिए जो जोड़ रहा है उसको जोड़ लेंगे। तो चार एक्स और आठ एक्स जोड़ रहा है, कितना एक्स हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा। इसको क्या लिख देंगे हम लोग, बारह एक्स बराबर सत्रह एक्स पहले से है, नौ और एक जुड़ रहे क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। ऋण का क्या लिख सकते हैं, दस लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर लगा देंगे समानता का दूसरा नियम। समानता का, समानता क्या है, दूसरा नियम, द्वितीय नियम से, समानता का द्वितीय नियम से क्या करेंगे, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दोनों पक्षों में सत्रह एक्स का क्या करेंगे, सत्रह एक्स को घटाने पर, ठीक है, दोनों पक्षों में सत्रह एक्स क्या करेंगे, घटा देंगे, तो बारह एक्स ऋण सत्रह एक्स, ठीक है, बराबर सत्रह एक्स ऋण सत्रह एक्स ऋण क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए बारह एक्स ऋण सत्रह एक्स घटेगा तो ऋण का पाँच एक्स बचेगा, सत्रह एक्स सत्रह एक्स यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो जीरो आ जाएगा, लेकिन क्या बचेगा, ऋण का दस बचेगा, क्या बचेगा, पाँच एक्स बराबर दस, ये माइनस भी कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, पाँच एक्स बराबर दस। अब समानता के कौन से नियम से, चौथा नियम से, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, पाँच का भाग दे, भाग देंगे, दोनों पक्षों में पाँच का भाग देने पर, ठीक है, पाँच एक्स बटे पाँच बराबर दस बटे पाँच, पाँच से पाँच गया, एक्स बराबर पाँच दूनी दस, क्या आ जाएगा आपको ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, इन सभी सवालों को इस प्रकार से हल करना है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है ऋण दो धन एक्स धन चार बराबर आठ एक्स। ठीक है, इसको हल करते हैं। हल क्या सवाल है, ऋण दो धन एक्स धन चार बराबर क्या हो जाएगा, आठ एक्स। सबसे पहले तो हम इसको कोष्टक खोल कर सरल कर लेते हैं। ऋण दो धन एक्स धन चार बराबर कितना आ जाएगा, आठ एक्स आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा ऋण दो और धन का चार दोनों आपस में क्या हो जाएगा, घट जाएगा। घटने के बाद धन का दो बचेगा, तो एक्स धन क्या आ जाएगा, दो बराबर आठ एक्स। ठीक है, ये दोनों आपस में घट चुका है तो एक्स धन का दो बराबर कितना हो गया, आठ एक्स हो गया। ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे कि दोनों पक्षों में एक्स घटाने पर, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दोनों, देखिए हमको एक्स को उठा करके इधर लेके जाना है तो दोनों पक्षों में एक्स घटा देंगे, दोनों पक्षों में एक्स घटाने पर एक्स धन का दो ऋण का एक्स इधर भी घटेगा और आठ एक्स ऋण का एक्स क्या होगा, इधर भी घटेगा। ठीक है, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा, दो बराबर होगा है आठ एक्स में एक्स घटेगा कितना बचेगा, सात एक्स बचेगा, सात एक्स। ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों में सात का भाग देंगे, हमको एक्स का मान चाहिए तो सात को हटाना है, तो दोनों पक्षों में सात का भाग देने पर दो बटे सात इधर भी लिख देंगे बराबर सात एक्स बटे सात इधर भी लिख देंगे, सात सात कैंसिल, तो एक्स बराबर आ जाएगा दो बटे आ गया सात, अब क्या हो जाएगा आपका ये आंसर है। इस प्रकार से आपको निम्न समीकरणों को हल करना है, मतलब को चर राशि का क्या करना है, आपको मान ज्ञात करना है। अगला सवाल देखते हैं। तो इस प्रकार तीसरा क्वेश्चन है, निम्न समीकरणों के लिए कथन बनाइए। ठीक है, जिस प्रकार से हम जो है पहला पहला प्रश्न में कथन से समीकरण बनाए थे, इस यह प्रश्न उसका जस्ट उल्टा है। निम्न समीकरणों के लिए क्या बनाना है, कथन बनाना है। तो पहला प्रश्न है एक्स धन तीन बराबर सत्ताईस, इसके लिए हमको क्या बनाना है, कथन बनाना है। एक्स धन तीन बराबर सत्ताईस, तो इसको क्या लिख सकते हैं, मान लो एक्स, मान लो कोई संख्या है तो किसी संख्या में तीन जोड़ने पर सत्ताईस प्राप्त होता है। ठीक है, इसको लिखेंगे किसी संख्या में, किसी संख्या में तीन जोड़ने पर सत्ताईस प्राप्त होता है। तो ये क्या बन गया है, ये कथन बन गया है। ठीक है, कथन बन गया मतलब किसी संख्या में तीन जोड़ने पर क्या प्राप्त होता है, सत्ताईस प्राप्त होता है। ये आपका कथन, कथन बन गया है। अगला देखते हैं, एक्स बटे दो धन का एक्स बराबर अठारह। ठीक है, एक्स बटे दो धन का एक्स बराबर क्या हो गया है, अट्ठारह हो गया है। अब इसको देखते हैं, इसमें क्या है कि किसी संख्या, किसी संख्या के आधे को उसी संख्या से गुणा करने पर अठारह प्राप्त होता है। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं कि किसी संख्या के आधे को उसी संख्या से जोड़ने पर अठारह प्राप्त होता है। या कोई नाम दे सकते हैं, मान लो कि नेहा और इशिका। ठीक है, तो नेहा की उम्र इशिका के उम्र की आधी है। मान लो कि जो है नेहा की इशिका की उम्र एक्स है। ठीक है, क्या है, इशिका की उम्र मान लो कि एक्स है। ठीक है, तो नेहा की उम्र इशिका की उम्र की आधी है। तो क्या है, इशिका की उम्र मान लो एक्स है, तो नेहा की उम्र कितनी होगी, एक्स बटे दो हो जाएगी। तो लिख सकते हैं नेहा की उम्र, नेहा की उम्र इशिका के उम्र की क्या है, आधी है। ठीक है, तथा दोनों की उम्र का योग अठारह है। ठीक है, तथा दोनों की उम्र का योग कितना है, अठारह है। ऐसा भी कथन बना सकते हैं, है ना, नाम से कथन बना सकते हैं, या फिर किसी संख्या के आधे में उसी संख्या को जोड़ने पर अठारह प्राप्त होता है, भी बना सकते हैं। अगला है एक्स बटे एक्स बटे दो धन का क्या हो गया, तीस हो गया। तो है किसी संख्या में दो जोड़ने पर उसी संख्या से भाग देने पर योगफल तीस प्राप्त होता है। ठीक है, कि, किसी संख्या मतलब एक्स है तो किसी संख्या में दो जोड़ने पर उसी संख्या में भाग देने पर क्या प्राप्त होता है, तीस प्राप्त होता है। ठीक है, इसको लिख देंगे किसी संख्या में दो जोड़ने पर उसी संख्या में भाग देने पर तीस प्राप्त होता है। ठीक है, अब प्रश्न क्रमांक चार देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चार है, समीकरणों को हल कीजिए। निम्न समीकरणों को क्या करना है, हमको हल करना है। पहला सवाल है, छः धन चार ऋण एम बराबर आठ गुणे तीन एम धन क्या है, पाँच है। इन समीकरणों को हल करना है। समीकरणों को हल करना मतलब कि हमको जो है चर राशि का मान ज्ञात करना है। चर राशि के यहाँ पर एम है तो हमको क्या करना है, एम का मान ज्ञात करना है। ठीक है, हल इसको लिखते हैं, छः धन चार ऋण एम बराबर आठ तीन एम धन का क्या हो गया, पाँच एम। समीकरण को हल ज्ञात करना है, मतलब एम का मान ज्ञात करना है। पहले इसको सरल करते हैं। तो सरल करने के लिए कोष्टक को क्या करेंगे हम लोग, ओपन करेंगे, छः धन चार ऋण एम बराबर, अब इसका गुणा करेंगे अंदर में तो आठ तीन चौबीस एम हो जाएगा, चौबीस एम धन आठ पंचे कितना हो गया, चालीस हो गया, चालीस। ठीक है, इसको जोड़ देंगे, छः चार कितना होगा, दस ऋण एम बराबर चौबीस एम धन का, सॉरी यहाँ पर चालीस होगा, कितना हो गया, चालीस हो गया। ठीक है, धन का कितना हो गया, चालीस हो गया। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से एम को इधर लेके जाना है। ठीक है, तो क्या है, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, एम को जोड़ देंगे। ठीक है, दोनों पक्षों में एम, दोनों पक्षों में एम, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो दस ऋण एम धन का क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा बराबर चौबीस एम धन का एम बराबर धन क्या हो जाएगा, चालीस। एम से एम कैंसिल हो गया, मतलब जीरो आ जाएगा। तो दस बराबर चौबीस एम और एम कितना हो जाएगा, पच्चीस एम धन कितना हो गया है, चालीस हो गया है। ठीक है, अब देखिएगा इस चालीस को हम इधर लेके जाएंगे। ठीक है, चालीस इधर से घटना चाहिए तो चालीस इधर लेके जाएंगे तो मतलब क्या करेंगे, दोनों पक्षों में चालीस का क्या करेंगे, चालीस को घटाएंगे। फिर दोनों पक्षों में चालीस घटाने पर तो दस ऋण चालीस बराबर पच्चीस एम धन चालीस ऋण क्या हो जाएगा, चालीस हो गया। दोनों पक्षों में चालीस क्या किया अपन लोग, घटा दिए हैं। यह चालीस से चालीस घट के कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, दस में से चालीस घटाएंगे तो ऋण का तीस बचेगा बराबर पच्चीस एम बचेगा। ठीक है, अब क्या करना है, दोनों पक्षों में देखिए अब पच्चीस को यहाँ से भाग कराना है, एम का मान ज्ञात करना है, तो दोनों पक्षों में पच्चीस से क्या करेंगे, भाग कर देंगे। दोनों पक्षों में पच्चीस का भाग करने पर तो ऋण तीस बटे पच्चीस बराबर पच्चीस एम बटे कितना हो जाएगा? पच्चीस। ये कट जाएगा तो एम बराबर कितना हो गया? ऋण तीस बटे कितना हो गया? पच्चीस। पाँच पचे पच्चीस, पाँच छः का तीस, तो एम बराबर कितना हो जाएगा? ऋण छः बटे कितना हो गया? पाँच। अब क्या आ गया आपका आंसर है। ठीक है, तो इस प्रकार से समीकरणों में क्या करना है? हल करना है। अगला सवाल देखते हैं। देखिएगा सवाल नंबर छः है, तीन टी ऋण दो बटे चार ऋण दो टी धन तीन बटे तीन बराबर दो बटे तीन ऋण कितना हो जाएगा? टी हो जाएगा। इसको क्या करना है? हल करना है। हल करने का मतलब चर संख्या टी है तो टी का हम क्या करना है? मान ज्ञात करना है। तो देखिएगा यहाँ लिखा हुआ है तीन टी ऋण का दो बटे चार ऋण दो टी धन का तीन बटे कितना है? तीन बराबर दो बटे तीन ऋण कितना हो गया? टी हो गया। ठीक है, इस पर सवाल है। हम क्या करेंगे? सरल करेंगे। सरल करने के लिए क्या करेंगे? हम लघुत्तम लेंगे चार और तीन, तो चार और तीन का लघुत्तम कितना आएगा? बारह आ जाएगा। ठीक है, चार तीन बारह, तीन का गुणा किसमें होगा? तीन तीन ऋण दो में, तीन टी ऋण कितना दो ऋण तीन चौको बारह, चार गुणा किसमें होगा? दो टी धन तीन में, तो दो टी धन कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा बराबर। यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? तीन क्या हो जाएगा? लघुत्तम आ जाएगा, तो दो ऋण तीन का गुणा किसमें हो जाएगा? टी में हो जाएगा, तो तीन टी हो गया। ठीक है, गुणा हो जाएगा तो तीन तीन टी, तीन तीन नौ टी हो जाएगा, नौ टी ऋण तीन दूनी छः, ऋण का छः हो जाएगा, फिर ऋण हो जाएगा चार दूनी आठ, तो आठ टी हो जाएगा, आठ टी, और ये क्या होगा? धन ऋण ऋण हो गया है, चार टी कितना हो गया है? बारह बटे बारह बराबर दो ऋण तीन टी बटे कितना हो गया है? तीन हो गया। ठीक है, अब इसको क्या करेंगे हम लोग? जोड़ लेंगे। ठीक है, नौ टी में से आठ टी गया तो कितना बचेगा? केवल टी बचेगा, टी। ठीक है, और छः ऋण का छः टी, ऋण का छः और ऋण का बारह दोनों जोड़ेगा तो कितना आ जाएगा? ऋण का बारह छः अट्ठारह बटे कितना हो गया? बारह बचा बराबर दो ऋण तीन टी बटे कितना हो गया है? तीन हो गया। ठीक है, अब देखिए अब क्या करेंगे, इसको हम तिर्यक गुणा करेंगे। ठीक है, तो तिर्यक गुणा करने के लिए तीन का गुणा किसमें करेंगे? इधर करेंगे, तो तीन गुणित कितना हो जाएगा?
टी ऋण क्या हो गया अट्ठारह बराबर बारह गुणित क्या करेंगे, दो ऋण तीन का क्या करेंगे, टी कर देंगे, ठीक है। अब फिर से गुणा करेंगे तीन टी तो क्या आ जाएगा, तीन टी ऋण क्या है अठारह टी कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा, बराबर बारह गुणित दो तो बारह गुणित चौबीस आ जाएगा, ऋण कितना हो गया बारह तीन छत्तीस, क्या आ गया टी आ गया, ठीक है। इस प्रकार से हमारा एक इक्वेशंस जो है हमारा एक सरल हो गया है, ठीक है। अब देखिएगा ये जो चौबीस है इसको इधर लेके आना है, मतलब चौबीस को इधर से क्या करना है, घटाना है। तो दोनों पक्षों में क्या करेंगे, चौबीस को घटा देंगे, तो लिख देंगे दोनों पक्षों में चौबीस घटाने पर, दोनों पक्ष क्या करें, चौबीस को घटा देंगे तो तीन टी ऋण चौवन ऋण का चौबीस बराबर चौबीस धन चौबीस ऋण का चौबीस ऋण का छत्तीस टी आ जाएगा, ठीक है। देखिए इस, इस पक्ष में आप चौबीस को घटा दिए हैं, इस पक्ष में भी चौबीस ऋण चौबीस चौबीस घटा दिए हैं, ऋण का छत्तीस टी पहले से है, ठीक है। बराबर करते हैं तीन टी ऋण ऋण चौवन ऋण चौबीस आपस में क्या हो जाएगा, जुड़ेगा, ठीक है। तो चौवन और चौबीस जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, आ जाएगा अठहत्तर, ठीक है। चार चार आठ और पाँच दो सात, कितना आ जाएगा, अठहत्तर आ जाएगा, ठीक है। बराबर चौबीस चौबीस कैंसिल होगा तो जीरो हो जाएगा, क्या बचा, ऋण का छत्तीस टी, ठीक है। अब देखिएगा हमको ये जो है थ्री टी को इधर लेके जाना है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है दोनों पक्षों में थ्री टी को क्या करेंगे, घटाने पर, तो दोनों पक्षों में थ्री टी घटाने पर घटा देते हैं, थ्री टी ऋण थ्री टी ऋण सेवेंटी एट ये घट गया है, ऋण छत्तीस टी ऋण क्या हो गया थ्री टी, ठीक है। ये दोनों कट गया जीरो आ जाएगा, तो ऋण अठहत्तर बराबर ऋण छत्तीस टी ऋण तीन टी दोनों जुड़ेगा तो कितना हो गया, ऋण छत्तीस तीन उनतालीस टी, ठीक है। कितना आ गया है उनतालीस टी। अब देखिए उनतालीस को इधर लेके जाना है ताकि टी का मान हमको मिल जाए, तो दोनों पक्षों में उनतालीस का भाग देने पर, ठीक है, दोनों पक्षों में उनतालीस का भाग देने पर क्या हो जाएगा, अठहत्तर बटे क्या, ये माइनस में दोनों कट जाएगा, ठीक है। तो अठहत्तर बटे कितना हो जाएगा, उनतालीस, सॉरी सॉरी अठहत्तर बटे कितना हो जाएगा? उनतालीस बराबर उनतालीस टी बटे कितना हो जाएगा? ठीक है, कितना मान आ गया? अठहत्तर बटे उनतालीस, ठीक है। तीन से जाएगा तो कितना हो जाएगा, कितने बढ़ जाएगा? छब्बीस बार जाएगा, ठीक है। ये कितना बढ़ जाएगा? ये जाएगा तेरह बढ़ जाएगा, ठीक है। ये जाएगा दो बार, तेरह दूनी छब्बीस, टी बराबर कितना हो गया? दो आ गया। यहाँ पर क्या हो गया आपका आंसर है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, सभी प्रश्नों का इस प्रकार से आपको सरल करना है और सरल करके आपको हल करना है और हल करके चर पद का मान ज्ञात करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है तीन वाई धन का चार बटे दो ऋण छः वाई बराबर ऋण दो बटे पाँच। क्या करना है हमको? हल करना है। और हल करने के लिए चर पद कौन सा है? वाई है। तो हम क्या करना, वाई का मान ज्ञात करना है, ठीक है। दिया हुआ है तीन वाई धन का चार बटे दो ऋण छः वाई बराबर ऋण दो बटे कितना हो जाएगा? पाँच हो गया। तेरह गुणा कर लेंगे, पहले सरल करेंगे। तीन वाई धन का कितना हो गया? चार बराबर ऋण का दो आ गया है, दो ऋण छः का क्या हो जाएगा? वाई हो जाएगा। आपस में गुणा कर लेंगे, पाँच तीय कितना होता है? पंद्रह और वाई हो गया है, धन पाँच कितना हो गया? बीस हो गया, बराबर ऋण दो और दो तो दो दो कितना हो गया? ऋण का हो गया चार, ऋण ऋण क्या हो धन हो गया है, और दो छः कितना हो गया? बारह, बारह वाई। अभी हमारा एक समीकरण बन चुका है, ठीक है, समीकरण बन चुका है। अब देखिएगा इस बारह वाई को हमको इधर लेके आना है ताकि दोनों क्या करें आपस में घट सकें। तो दोनों पक्षों में बारह वाई घटाने पर, दोनों पक्षों में बारह वाई घटाने पर तो पंद्रह वाई ऋण बारह वाई धन का बीस बराबर ऋण चार धन बारह वाई ऋण बारह वाई, ये दोनों कट जाएगा आपस में तो शून्य आ जाएगा। पंद्रह वाई में से बारह वाई गया तो कितना बचेगा? तीन वाई धन का बीस बराबर ऋण कितना हो गया? चार, ठीक है। अब देखिएगा ये जो बीस है, इस बीस को हमको इधर लेके जाना है ताकि ये दोनों आपस में क्या हो सके, घट सके, ठीक है। तो दोनों पक्षों में बीस को क्या करेंगे, घटाने पर, दोनों पक्षों में बीस घटाने पर तीन वाई धन का बीस ऋण का बीस, एक बीस घट चुका है बराबर ऋण चार, फिर क्या ऋण का बीस, बीस बीस कट गया, क्या जीरो आ जाएगा। तो तीन वाई बराबर ऋण चार और ऋण का बीस दोनों आपस में जुड़ जाएगा, समान चिन्ह जुड़ते हैं तो ऋण कितना हो जाएगा? बीस चार चौबीस, ठीक है। हमको वाई ज्ञात करना है, मतलब दोनों पक्षों में तीन को क्या करेंगे, भाग करेंगे, ठीक है। तो दोनों पक्षों में तीन का भाग करने पर, तीन का करेंगे भाग कर देंगे तो तीन वाई बटे तीन बराबर ऋण चौबीस बटे कितना हो गया, तीन हो गया है। तीन से तीन कट गया तो वाई बराबर हो जाएगा तीन अट्ठे कितना हो जाएगा, चौबीस। जब क्या होगा आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका प्रश्नावली पाँच दशमलव एक में जितने भी सवाल हैं क्या करना है उसको आपको हल करना है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में प्रश्नावली पाँच दशमलव दो देखेंगे। धन्यवाद।